नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागा थे आपके अपने इंटूर्ट चैनल ट्रेडिंग इंडिया पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी 50 का स्ट्रांग सपोर्ट और रजिस्टेंस चार दिसंबर 2020 के लिए क्या होगा साथ ही साथ वो कौन से ऐसे स्टॉक है जिसमें मुझे पॉजिटिव मोमेंटम लगता है सेसन को स्टार करने से पहले जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें जिससे की नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हैं साथी साथ जो निफ्टि की ए इनलाइज की गई थी वो निफ्टि के एनलाइज के कॉडं कि मार्केट काहां पर ठीक ता है आएगा एक positive momentum मिलेगा और 13,200 का level दोस्तों हम ही लगता है important level इसको break करेगा then so on वो चलता चला जाएगा लेकिन friends आप देख रहें कि gap up opening हुआ जो की हुआ 13,215 और stock ने 13,200 के उपर sustain भी नहीं किया और बाद में आके वो 13,130 के आसपास अपने आपको sustain करने लगा support जो था 13,015 वहां तक तो id वहीं पर जो हमारा resistance था 13,130 जो की first resistance था जिन लोगों ने वीडियोज देखा होगा उनको पता होगा जो लोग नहीं देखे हैं वो लोग वीडियोज को देखा करें दोस्तों और यहां पर 130 को उसने support वीड़ अप कर लिया gap अप होने के बात बात करते हैं दोस्तों stock की और हमने आपको दो stock दिया था जिसमें TCS पहला stock था फ्रेंड्स मैंने आपको बोला था कि 27,43 के ऊपर 27,43 जो की resistance था बाद में इसने support convert यह कर चुका था यहां पे इस session में आप देख सकते support convert कर चुका था market और पहला जो मेरा target ही था वो था 27,70 का और आप देख लिजिए market जो gap अप खुला TCS भी gap अप खुला 27,70 के target के पास खुला और फिर क्या हुआ हमने आपको बोला था फ्रेंड्स ही आपके 27,26 के नीचे जाएगा अगर तो 27,26 के अगर नीचे जाता है तो 27,26 के आज़ पा देख लिजे दोस्तो जिस भी level को हमने दिया हुआ है जिसमें 27,49 भी था particular level देखिए दोस्तो यह आपका sustain करते हुए नीचे की तरफ move किया तो यहां पे entry कहीं पे भी नहीं मिली चुकी buying scenario था आप sell करते तो sell इस level पे कर सकते थे क्योंकि एक strong resistance था फिर support convert किया बाद में फि ध्यान से देखते होंगे तो इस वाले levels पे वो entry sell के लिए कर सकते थे जो कि यहां पे scenario देख रहा है बात करते हैं दोस्तो अगले stock की जिसमें था वो था दोस्तो ग्रासिम ग्रासिम का level भी हमने आपको clear cut बोला था कि buying हम करेंगे 918 रूपे के ऊपर ही 918 रूपे के ऊपर ह परना है नीचे उसके नीचे हमें छूना भी नहीं है इस stock को buying के लिए और दोस्तो जो support के तौर पे बताए गया था आपको जिन लोगोंने वीडियो देखा है मैं फिर से बोल रहा हूं उन्होंने ये levels को देखा होगा जिन लोगों को लग रहा हो कि levels हमने नहीं दिया दोस 917 के ऊपर opening हुआ sustain क्या पहली ही candles के नीचे अगली candle पहली पांच मट के candles के downside की तरफ अगली candle ने move कि और बाद में क्या हुआ 917 रूपे असी पैसा जो exact price था और 18 के ऊपर हम buying के लिए बोले थे यहां पर देखिए इसको resistance माना बाद में क्या हुआ 911 पहला support देखिए दोस nearby तक गया दोस्तों और वहां पर फिर आके वो 911 रूपे जो strong support था वो support पे अपने आपको sustain किया तो यह तो रही दोस्तों 3 December के लिए जो stock आपको दिए गये थो निफ्टी फिपी का अनलाइस किया था वो मैंने बात किया अब बात करते हैं 4 December 2020 के लिए क्या निफ्टी के importance level है और कौन सा SI stock है जिसमें मुझे momentum positive दिख रहे हैं तो चलिए देखते हैं तो दोस्तों यहां पे 4 December 2020 के लिए जो important level मुझे नजार आ रहा है वो कुछ इस प्रकार से 13157 मोटा मोटी में दिखा जाए मतलब round figure में कितने लोग बोल रहे हैं कि आपका जो word है मोटा मोटी आप round figure लगभग का ठीक है तो आप इसको थोड़ा सा वैजानी लीजेगा तो यहां पे 13157 का important resistance नजार आ रहा है और एक round figure अगर नंबर आप ले सकते हैं तो 13160 13160 बात की जाए दूसरे सब को resistance की माफ कीजेगा तो 13200 जो की आपको पता है कि 13200 पे एक strong resistance अभी भी बर करार है बात की जाए दोस्तो support की तरफ तो 1315 का level जो है दोस्तो वो अभी भी strong support की तोर पे खड़ा है और बात की जाए कि अगर stock जो है वो 1315 की नीची आता है और sustain कर जाता है तो मेरे हिसाब से दोस्तो definitely फिर आपको 1350 का level जो है देखने को मिल जाएगा तो nifty 50 जो है nifty 50 में मेरी analysis के according दोस्तो यही इसका support और resistance है बात की जाए कि market जो है opening की तो दोस्तो market की opening के according में यह level तबज़ो देंगे आपको मतब respect करेंगे अभी जैसे आपने देखा कि यह हमारा target था 13200 का लेकिन यह खुला ही वहाँ पर जैसे TCS में 2770 का target था और 2743 के उपर buying करना था लेकिन यह opening ही 2770 पर हुआ target already done है भी इसके उपर sustain करें देखें already gap up है तो यह opening के wording ही रेंज जो है आपने आपको form करेंगे अगर उपर खुला यह support के तौर पर काम करना चाहिए बात करते हैं दोस्तों जो हमारे पास केवल एक ही ऐसे stock है जिसको मुझे एक positive momentum दिख रहा है ग्रासिम तो है ही ग्रासिम तो आने वाले समय में या possible है कल अगर मार्केट में एक momentum दिखा हमें तो ग्रासिम में एक अच्छा momentum दिख सकता है तो ग्रासिम को आप focus करके चले और बात करते हैं अब एक ऐसे stock जिसका नाम है बर्जर पेंट बर्जर पेंट में दोस्तों एक momentum हमीं दिख रहा है मैं यह आ जरा रहा है वो बहुत ही range में बात की जाए तो बहुत ही nearby में ही है वो है 607 का level so support तो nearby में है तो मुझे लगता है इसमें momentum उपर side का मिल जाएगा आपको और जो buying की अगर सला बात की जाए तो 673 रुपे पैसे एक strong resistance के तो resistance के तौर पे form होगा और यहां पे buying की अगर बात क जाए तो 675 ध्यान रखिएगा 675 675 के उपर अगर price अपने आपको move करके sustain करता आप यहां पे entry कर सकते हैं जो भी method होगा entry का method आपका खुद का होगा मैं entry का method देता ही नहीं हो right तो यहां पे आप 675 के उपर buying की सोच रख सकते हैं दोस्तों तो यह है हमारे हमारे पास जो आ नजर बना के रखिएगा मैं भले ही नहीं दे रहा हूँ already मैंने दो तीन दिन दे रख था है अभी भी मेरा point आप उसमें buying का है और उसमें market ठोड़ा सा भी sustain करेगा वह बहुत तेजी से निगलेगा friends तो वीडियो आपको पसंद आया होगा label की समझ में आ गया होगा वीडि झाल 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 झाल